अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। उम्मीद है स्टूडेंट्स आप खैरियत से होंगे। तो रेडियो एनालिटिकल टेक्निक्स में हम डिफरेंट किस्म के जो है ना डिटेक्टर्स इस्तेमाल करते हैं। चूँकि अल्फ़ा, बीटा और गैमा रेडिएशन जो निकलती हैं उनकी हम मेजरमेंट करनी होती है, उसके लिए डिफरेंट किस्म के हम काउंटर इस्तेमाल करते हैं। फोर टाइप्स के जो है ना बेसिक्स प्रपोश काउंटर होते हैं to detect that radiations. Proportional counter होता है, गीगर मूलर काउंटर होता है और सिंटिलेशन काउंटर होता है और उसके साथ साथ जो होता है सेमीकंडक्टर काउंटर होता है। तो इन चार टाइप्स के जो डिफरेंट टाइप्स के जो होते हैं डिटेक्टर्स, इनको हम इस्तेमाल करते हुए हम जो हमारे एलिमेंट्स से निकलती हैं रेडिएशंस लाइक अल्फ़ा, बीटा या गामा, उनकी हमने मेजरमेंट करनी होती है। तो उससे हम मुख्तलिफ़ किस्म के एनालिसिस करते हैं, उसी से हम अपने रिज़ल्ट ड्रा करते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे Prportional Counter के बारे में। तो बेसिकली Prportional Counter और इसके साथ एक गीगर मूलर काउंटर होता है। सबसे पहले तो इनमें जो सेंसिटिव मैटर होती है ना, जितनी भी हमारे पास काउंटर होंगे उनमें सेंसिटिव मैटर जो होती है ये बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल होती है। अब ये सेंसिटिव मैटर जो गीगर मूलर या Prportional Counter होगा उसमें ये होगी कोई भी गैस हम इस्तेमाल करेंगे। तो जब हम पढ़ेंगे दूसरे दोनों को तो उनमें सॉलिड या लिक्विड भी इस्तेमाल कर सकते हैं हम। तो बेसिकली ये एक डायग्राम है, ये एक रफ सी डायग्राम है, इसकी एक्यूरेट डायग्राम आप कहीं से भी इसको देख सकते हैं, किसी बुक से, नेट से, ऑनलाइन कहीं से भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ये वाली जो है ना, ये वाली, ये विंडो है। विंडो मीन कि जहाँ से हमारा जो रेडिएशंस होंगी वो इंटर होंगी, मतलब अल्फ़ा हैं, बीटा हैं, गैमा हैं, वो इसके थ्रू इंटर होंगी, ठीक है, इस विंडो के थ्रू इस चैम्बर के अंदर इंटर होंगी। अब इसके साथ साथ ये वाला जो है, ये ग्रीन लाइन जो है, ये हमारे पास एनोड है और एनोड के ऊपर you know के पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है, पॉजिटिव टर्मिनल होता है और उसको हम नेगेटिव के साथ कनेक्ट की, कनेक्ट किया हुआ है। अब देखें उसके साथ साथ एक और चीज़ है यहाँ पे, एक है कैथोड हमारे पास। तो कैथोड का क्या काम होता है, कैथोड के ऊपर हमें पता है नेगेटिव चार्ज होता है। तो ये मेटालिक चैम्बर है, ये मेटल का बना हुआ है, ये जो कैथोड है, और ये वाले जो होता है एनोड, ये टंगस्टन टंगस्टन का बना होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमने ये बैटरी कनेक्ट की हुई है टू एक्सेलरेट दी इलेक्ट्रॉन्स या आयंस। ये एम्पलीफायर है और ये रिज़ल्ट हमें यहाँ पे इस काउंटर से मिलेगा, ठीक है। अब हमने क्या करना है, सबसे पहला काम है जी, हमने इस चैम्बर के अंदर गैस भर लेनी है, कोई भी इनर्ट गैस, मोस्टली हम जो है ना आर्गन गैस भरते हैं, ठीक है। तो इसमें हमने जो है ना आर्गन गैस भर ली है जी इस चैम्बर में। तो बेसिकली जब ये आर्गन गैस इसके अंदर होगी, जब बाहर से हमारे फोटान आएंगे, जो रेडिएशंस होती हैं, बेसिकली जितनी भी रेडिएशंस होती हैं वो फोटान की फॉर्म में ही ट्रैवल होती हैं। ये होता है फोटान, तो इसकी शक्ल में ही ट्रैवल करती हैं। तो जब ये इस विंडो के थ्रू इंटर होंगी, ठीक है, इंटर हो गई, अब यहाँ पे गैस है और बाहर से आने वाले फोटान हैं, जब ये आपस में एक दूसरे के साथ कोलाइड करेंगे, जब इनके दरमियान कोलिजन होगा तो एक पेयर ऑफ आइंस प्रोड्यूस होगा, पेयर ऑफ आइंस प्रोड्यूस होगा। अब आइंस का पेयर प्रोड्यूस होगा, उसमें क्या क्या होगा, उसमें नंबर वन तो पॉजिटिव होंगे, जो हमने आर्गन गैस ली है, सॉरी ए जी लिखा हुआ है, ये ए आर होगा, ठीक है, आर्गन गैस है, तो आर्गन गैस के पॉजिटिव आयन बनेंगे, उसके साथ साथ इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, ठीक है। You know कि जब किसी गैस के ऊपर फोटान फॉल होता है, गिरता है, तो उस पॉजिटिव आयन बनते हैं, मतलब उसमें से इलेक्ट्रॉन जो फोटान होते हैं वो इलेक्ट्रॉन को निकाल लेते हैं, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की अमिशन होती है। तो यहाँ भी ऐसा ही कुछ होगा, कुछ पॉजिटिव चार्ज बनेंगे और कुछ नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस होंगे। अब you know कि एनोड के ऊपर नेगेटिव चार्ज पॉजिटिव चार्ज होता है, तो जो आयंस होंगे वो अपने रिस्पेक्टिव टर्मिनल की तरफ मूव करेंगे। यहाँ पे नेगेटिव है तो ये नेगेटिव टर्मिनल है, तो यहाँ पे पॉजिटिव आना शुरू हो जाएंगे। जितने भी पॉजिटिव आयन होंगे यहाँ पे जमा होंगे, इस नीचे वाले कैथोड के ऊपर जमा होंगे, और जितने भी इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इलेक्ट्रॉन्स बेसिकली इस एनोड के ऊपर जमा होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे दो प्रोसेस होते हैं, एक यहाँ पे इलेक्ट्रॉन जो प्रोड्यूस हुए हैं ना, इस प्रोसेस को हम प्राइमरी आयोनाइजेशन बोलते हैं। प्राइमरी आयोनाइजेशन का मतलब है कि जो पहली दफ़ा आयोनाइजेशन हुई है, एक दफ़ा जब हो गई आयोनाइजेशन तो इसको हमने बोल दिया प्राइमरी आयोनाइजेशन। अभी ये जो इलेक्ट्रॉन आए हैं, चूँकि हमने इसको वोल्टेज से भी कनेक्ट किया हुआ है, तो ये इलेक्ट्रॉन इसके करीब आए हैं तो इसका फील्ड स्ट्रेंथ ऑलरेडी हाई है। इस ये जो बारीक सी वायर होती है, ये वाली एनोड जिसको हम टंगस्टन की होती है, तो इसके करीब जो फील्ड होता है वो ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग होता है। तो जब ये इलेक्ट्रॉन इसके करीब आते हैं तो इलेक्ट्रॉन्स के की एनर्जी बढ़ जाती है, ठीक है। अब इनकी एनर्जी बढ़ गई है तो ये अगेन यहाँ से मूव करेंगे और दोबारा मूव करने के बाद ये अगेन जो गैस के माली एटम होंगे उनके साथ जाके कोलाइड करेगी। गैस के एटम के साथ दोबारा जाके, बहुत सारी गैस होगी यहाँ पे, हमने जस्ट एक अज्यूम किया हुआ है एक एटम उसका आर्गान गैस का टू अंडरस्टैंड। तो इसके साथ दोबारा जाके टकराएगी तो उसकी एनर्जी चूँकि काफ़ी ज़्यादा हो गई है, तो अब उसकी एनर्जी ज़्यादा हो गई, ये दोबारा इलेक्ट्रॉन जाके टकराएंगे तो इसकी यहाँ पे करेंगे ये सेकंड आयोनाइजेशन होगी, जिसको हम सेकेंडरी आयोनाइजेशन का नाम देते हैं। अब सेकेंडरी आयोनाइजेशन जब होगी तो इस दौरान अगेन जो होंगे वो इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस होंगे और जो पॉजिटिव आयन है वो प्रोड्यूस होंगे, ठीक है। अब यहाँ पे ये वाला process again and again repeatedly होगा, इलेक्ट्रॉन बनते रहेंगे, पॉजिटिव आयन बनेंगे और इलेक्ट्रॉन की यहाँ पे इतनी ज़्यादा तादाद हो जाएगी, इतनी ज़्यादा तादाद हो जाएगी कि वो इनफ होगी कि जो हमारा एम्पलीफायर है उसको एम्पलीफाई कर देगा और काउंटर से वो डिटेक्टेबल होगी, ठीक है। मतलब इतनी मिकदार हमारे पास इलेक्ट्रॉन की प्रोड्यूस हो जाएगी कि वो डिटेक्टेबल होगी। इस तरीके से काउंटर में हमें जो है ना रिज़ल्ट मिलेगा। और इस यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन सेकेंडरी आयोनाइजेशन के दौरान प्रोड्यूस हुए हैं, इसको बेसिकली एक टर्म होती है जिसको हम नाम देते हैं, यहाँ पे एवालांच इफेक्ट का नाम देते हैं, एवालांच इफेक्ट। अब एवालांच इफेक्ट क्या होता है कि बार बार आयोनाइजेशन होना, बार बार आयोनाइजेशन होना और एक इलेक्ट्रॉन्स का इधर क्लाउड प्रोड्यूस हो जाना एट एनोड, और एनोड को चूंकि हमने आगे कनेक्ट किया हुआ है एम्पलीफायर के साथ, और एम्पलीफायर हमें जो है ना काउंटर है, ये कोई भी हमारे पास पीसी हो सकता है, लैपटॉप हो सकता है, कोई भी अनदर रीडिंग डिवाइस हो सकती है जो हमें यहाँ से रिज़ल्ट देगी। तो एवालांच इफ़ेक्ट क्या होगा कि डिफरेंट टाइप्स के जो इलेक्ट्रॉन बार बार आयोनाइजेशन की वजह से बन रहे हैं उसके क्लाउड।
क्लाउड जो बना है उसको हम बोलते हैं एवालांच इफेक्ट। ठीक हो गया। तो इतना सा ये प्रोसेस होता है Prportional Counter के अंदर। सबसे पहले electron, sorry alpha beta gamma जो रेडिएशंस होंगी वो इसमें ऐड होंगी इस विंडो के थ्रू। यहाँ पे प्रोसेस होगा, पेयर ऑफ आयंस प्रोड्यूस होंगे, इलेक्ट्रॉन और पॉजिटिव आयन प्रोड्यूस होंगे। जो फर्स्टली प्रोड्यूस होंगे उसको प्राइमरी आयोनाइजेशन बोलेंगे। जब वो इस एनोड के करीब आएंगे तो यहाँ पे एनोड के ऊपर हमने वोल्टेज अप्लाई किया हुआ है तो फील्ड स्ट्रेंथ स्ट्रॉन्ग होगा, तो अगेन वो दोबारा सेकेंडरी आयोनाइजेशन करने के काबिल हो जाएगा। तो यहाँ पे बार-बार ये वाला प्रोसेस होगा तो इतनी, इतने इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे प्रोड्यूस हो जाएंगे कि हमें इजीली एक अंडरस्टैंडेबल या रीडेबल या डिटेक्टेबल रीडिंग मिल जाएगी। तो इस तरीके से हम इनको इस्तेमाल करते हैं to detect the alpha beta gamma जो रेडिएशंस निकलती हैं। Hope so you can understand it. अगर आपको अगेन भी समझ नहीं आती तो आप दोबारा कमेंट कर सकते हैं।